But I need to tell you something I really, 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 really like you I want you, do you want me, do you want me too I really, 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 really Hello guys, welcome to the YouTube channel Guys, आज हम बात करेंगे Captain Marvel के Artwork के बारे में जो कि अभी हाली में रिलीज हुआ है और काफी ज़्यादा बाइरल हो रहा है अगर आपको नहीं पता है तो वो मेरा Artwork आपको इस वीडियो के बाद फीस्बुक पे मिल जाएगा जिसे मैं पिनप कर दूँगा तो आपको Avenger Infinity War का एक इवेंट याद होगा जिसमें कि Thanos Snap the Finger का यूज करकर सारे Avengers को खतम कर देता है तो ये सीन काफी एहरान करने बाला था क्योंकि फैंस काफी दुखी थे कि सारे Avengers मर गए बट उसके बाद हमें एक कोश केरेट सीन दिखाई दिया जिसमें कि Nuke Fury मारी अहली एक साथ थी और Nuke Fury ने एक डिवाइस से Captain Marvel को संदेज बेजा जी हाँ अब उसके बाद क्या होगा तो finally Captain Marvel की Time Line में आ जाते हैं तो Captain Marvel यहाँ पर Ronin को हराने के बाद उसके बाद यहाँ पर आ जाती है Skulls की बारी तो यहाँ पर Skulls हर किसी का रूप लेके रह रहे होते हैं जी हाँ Avengers का भी और देन Humans का भी और देन उन सबों को खतम करने के बाद हमारी Captain Marvel स्पेस में चली आती है और वो महाँ पर स्पेस बॉर लड़ रही होती है जी हाँ और यह है वो सीन तो जिसमें कि वो Skulls से लड़ रही है और देन Skulls से लड़ते लड़ते इसकल से एकदम अचानक गाइब हो जाते है तो वो होता है Snap the finger के चक्कर में यहाँ पर Captain को मिलता है एक संदेश वो होता है Nick Fury का जो की होता है Fury Code बस Simple That's it तो यह artwork हमें काफी सारी detailing work देता है और देन उसके बाद Avenger Infinity War के event में जाने के Avenger 4 में Thanos की मार पड़ती है तो यह काफी सारी चीज़े हमें पता चलती है उस artwork से तो गाइस आपका क्या कहना इस artwork से relative मुझे comment section में जरूर बताएगा और देन गाइस आपको यह वीडियो पसंद आए तो प्लिए like comment शेर करो जो बंद इस वीडियो नहीं देख रहे है या दोस्ते रेडल के हत मारो या पेर मारो सब्सक्राइब करो बाबाई जा रहो